नमस्कार दोस्तों वैश्णवी और्गेनिक डेरी फॉर्म में आपको स्वागत है आज मैं आपको आरिवेद का अम्रीत गिलोय के बारे में कुछ बताना चाहता हूं यह परकृति ने जो बनस्पती हमें दिया है यह एकदम अम्रीत के समान है जो पसूओ के लिए बर्दान है गिलोय का पत्ता पसूओ को खिलाने से किसी भी परकार का इंफेक्शन बैक्टेरिया खत्म हो जाता है और वायरस का अठेक से बचाता है पसुओं को रोग परतिरोधक छमता भी बढ़ाता है यादि पसुओं को पेट संबंधित कोई दिक्कत है उसके लिए उसको डाइजेस्टिव सिस्टम में कोई प्रोब्लम हो गया है तो पसुओं को गिलोई के पत्ते और जामुन के पत्ते सुबह साम तीन दिन तक दूदू मुठी खिलाना चाहिए दोस्तों आज जो हम बात कर रहे हैं गिलोई का एक एसी बनस्पती के बारे में जो इसका नाम पूरे भारत में मसूर है गुरीच गिलोई के नाम से दोस्तों हम बात करेंगे कि पसुओं चीकित्सा में इसे किस तरह से उपयोगी फैदा मुतलब पसुपालकों को उठाना चाहिए कि यह हर किसी भी पेंड के उपर उपलब्द रहता है पेंड के साथ लिप्टा हुआ मिलता है ज्यादा तर दिहाज छेतरों में इसकी बहु अधिए सहयोगी है दोस्तों यह जो परकृतिक बनस्पति है गिलोए गुरीच के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे कि गिलोए बनस्पतियों के जो रूप जो हमें परकृतियों के पर चूर मात्रा में प्रोटीन, कैल्सियम और फासफोरस काफी अच्छी सुरोथ होता अगर हम पशू को गिलोए के पतियां खिलाते हैं तो हमारे जो पशू हैं उनमें फासफोरस, कैल्सियम और प्रोटीन की कमी दूर हो जाती है दोस्तो अब हम बात करेंगे गिलोए का तनाक के च्छाल या तने के बारे में इसका इस्तमाल पशूओं के जो लिक्वीड आती है जैसे हिमालया वतीशाल लिफ फिटिन टू डायरोक नाम का जो औस दिये में भी गिलोए का काफी मातरा में उपयोग होता है तो इसका मतलब यह है कि लिभर संबंदित प्रोबलम में भी यह बहुत कारगर है किसी भी परकार का अगर गाय या भैस को बुखार हो तो गिलोए का जो जड़ है उसको पानी में उबाल कर सुबह साम पानी को तीन टाइम आपको पिलाना चाहिए इसका मैथेड हम थोड़ पसूओ को मिर्च और लाल चने के साथ अगर पीश कर खिलाने से कब्ज का छुटगारा मिल जाता है पसूओ के पेट संबंदित किडे को भी मारने में यह गिलोए काफी हीं कारगर होता है पसूओ के खून के साथ किउध को साफ करता है पसूओ को हिरदय गती को भी सामान क करने में मदद मिलता है और ज्यादा बीमारियों से बहुत ज्यादा बीमारियों से करीब सो बीमारियों से गिलोए जो है हमें या जानवरों को छुटकारा देता है दोस्तों या पसुओ को सरदी जुकाम बुखार का भी लाइलाज इलाज को भी इलाज कर सकता है इसको जो त बुखार बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाता है। रोग, परती, रोधक, छमता, इम्मनीटी बहुत बढ़ जाती है।